जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल innovationstudy में। मैं संदीप चौधरी एक बार फिर आपके सामने हाजिर हुआ हूं excellent deskwork के साथ। जैसा कि आप सभी को पता है, हम कक्षा 10 की विज्ञान deskwork, एक्सीलेंट की विज्ञान deskwork कवर कर रहे हैं और उसमें हमने 9 Model Paper है वो कंप्लीट कर लिए हैं और आज हमारा ये 10 नंबर Model Paper रहेगा जो कि अपन इस क्लास में कवर करने वाले हैं। अगर आपने पीछे वाली क्लासें नहीं देखी है तो इस क्लास के आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप पीछे वाली क्लासें देख सकते हैं या फिर आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो कंटिन्यू सभी क्लासें आपको देखने को मिलेगी। एक आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर किसी भी स्टूडेंट को pdf डाउनलोड करनी है तो हमारा Telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जाकर के Telegram channel को ज्वाइन कर लें और प्रत्येक क्लास की, प्रत्येक सब्जेक्ट की और प्रत्येक यानी एक्सीलेंट और संजीव दोनों की आपको हिंदी मीडियम की deskwork है वो फ्री में आपको वहाँ पे मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। 10 नंबर Model Paper का पहला क्वेश्चन देखिएगा, खंड ए है और इसमें पहला क्वेश्चन है, लार में उपस्थित एंजाइम कौन सा है? तो वो आपका राइट आंसर होगा टाइलिन एंजाइम हो जाएगा। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, थायरोक्सिन के निर्माण के लिए किस तत्व की आवश्यकता होती है? तो थायरोक्सिन के निर्माण के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है और थायरोक्सिन में अगर यानी आयोडीन की कमी हो जाती है तो कौन सा रोग हो जाता है? तो ये गलगंड या फिर घेंगा रोग हो जाता है। थायराइड ग्रंथि में होता है और थायराइड ग्रंथि है वो गले में होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, दो तंत्रिकाओं के बीच खाली स्थान को हम क्या बोलते हैं? तो सिनेप्स बोलते हैं, यानी से ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, आनुवंशिकता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो ये मेंडल ने प्रतिपादित किया था। ए ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं भी 5 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, किसी बिंब का, कोई भी बिंब है, कोई बिंब यानी वस्तु है, उसका अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा व बिंब से बड़ा पाया गया तो वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए, वस्तु कहाँ पे रखी गई है? तो ये अवतल दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच, फोकस दूरी के बीच में, यानी एफ और ध्रुव के बीच में यहाँ पे रखी गई है। यहाँ पे कोई वस्तु रखी गई है जिसका प्रतिबिंब है वो आभासी और उल्टा बनेगा। एक ही कंडीशन ऐसी होती है, ये कंडीशन जो यानी दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच में रखी गई है, तभी यही एक कंडीशन है जहां पे प्रतिबिंब है वो कैसा बनेगा, अवतल दर्पण में आभासी और सीधा बनेगा। बाकी और कंडीशन है उसमें वास्तविक और उल्टा बनता है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? तो कूलाम होता है, जिसे क्यू से डिनोट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखो भी, तार का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल आधा करने पर प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तो दोगुना हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
आगे चलते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, लोहे चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने पर क्या होता है? तो लोहा चूर्ण है उसमें अगर हम तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालेंगे तो हाइड्रोजन गैस और आयरन क्लोराइड बनेगा भी, हाइड्रोजन गैस और आयरन क्लोराइड बनेगा। प्राकृतिक गैस के दहन करने पर प्राप्त होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होती है। प्राकृतिक गैस का अगर हम दहन करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होगी CO2। अब आप थोड़ा सा 10 नंबर क्वेश्चन में है ना, थोड़ा सा करेक्शन कर लेना अभी यहाँ पे। प्राकृतिक गैस जो कि सी एच फोर होती है, सी एच फोर मेथेन, इसका अगर हम O two oxygen की प्रेजेंस में अगर हम इसको दहन करेंगे तो हमारे पास में सी ओ टू बनेगा, प्लस में एच टू ओ बनेगा और प्लस में क्या बन जाएगा, प्लस में ऊर्जा मिलेगी हमें, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 10 नंबर क्वेश्चन में ए दिया गया है, लेकिन इसमें द होगा, ये सभी हो जाएंगे, एच टू ओ भी बनेगा और ऊर्जा भी हमें प्राप्त होगी। तो इनमें इनमें से सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? इनमें से सबसे अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? तो सोडियम हो जाएगा। के ना कार मांगे है ना, आलू जाने, फिर इस प्रकार से उसको अभिक्रियाशीलता के आधार पर उनको याद कर लेना भी, ठीक है। के ना कार मांगे तो के पोटेशियम हो जाएगा, ना से सोडियम हो जाएगा, के ना कार यानी कैल्शियम, के ना कार मांगे मैग्नीशियम, आलू जाने, आलू जाने फिर प्रभु है क्यों होगी आगे औरत। तो इस प्रकार से इसको क्रम में आप याद रख लेना। सोना और प्लेटिनम को गलाने वाले अम्ल को हम एक्वारेजिया बोलते हैं। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। हमारा उदर, उदर का मतलब होता है पेट में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल पाया जाता है अभी, ठीक है। और जो एच टू एस ओ फोर है ये बैटरी में पाया जाता है, H two S O four sulphuric acid बोलते हैं इसको, ये बैटरियों में पाया जाता है अभी। अगला क्वेश्चन देखो अभी, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, लैंगिक जनन के लिए आवश्यक होता है तो डीएनए का प्रतिलिपिकरण, यानी डीएनए की जो फोटोकॉपी है ना वो आवश्यक होती है। जब डीएनए की फोटोकॉपी बन जाती है तो वो लैंगिक जनन आवश्य-, लैंगिक जनन हो जाता है, लेकिन डीएनए का विघटन ये नहीं होता। डीएनए का विघटन होगा तो, अ, यहाँ पे जनन कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे डीएनए का प्रतिलिपिकरण यानी फोटोकॉपी होना आवश्यक है। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। उच्च शक्ति के विद्युत संधारित्रों के बाहरी आवरण को घरेलू परिपथ की भूतार से जोड़ना क्या कहलाता है? तो भूसंक्रमित कहलाता है। क्या कहलाता है अभी? भूसंक्रमित कहलाता है, यानी सही ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो पहला क्वेश्चन है वो हमारा इस प्रकार से कंप्लीट हो जाता है। और अब आता है हमारा दो नंबर क्वेश्चन। दो number question fill in the blank वाला है, साथ साथ में क्लास को लाइक करते रहें भी, जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया तो एक बार क्लास को लाइक ज़रूर करें ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लेना ताकि अपन जैसे ही नेक्स्ट वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। अगला क्वेश्चन देखो भी, प्रकाश संश्लेषी जीवाणु में, प्रकाश संश्लेषी जीवाणु में पोषण पाया जाता है तो स्वपोषी होते हैं। स्वपोषी यानी वे अपना भोजन है वो स्वयं बना लेते हैं, तो जिसमें प्रकाश संश्लेषण होगा वो भोजन स्वयं बना लेगा। तरल अधातु पूछा है तो ब्रोमीन, बी आर, ब्रोमीन है वो क्या है, तरल अधातु है। और तरल धातु पूछ लेता तो कौन सा होता, तो ये मरकरी हो जाता भाई, मरकरी यानी एच जी है वो क्या है, तरल धातु है, और तरल अधातु है वो है ब्रोमीन। मरकरी है ये कमरे के ताप पर क्या है, लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखो भी, के अंडाशय के अंदर बीजांड पाया जाता है, के अंडाशय के अंदर बीजांड पाया जाता है तो पुष्प, पुष्प के, पुष्प में अंडाशय के अंदर है वो क्या पाया जाता है, बीजांड पाया जाता है। बिना बुझे हुए चूने का रासायनिक नाम लिखो भी, तो कैल्शियम ऑक्साइड जिसे सी ए ओ लिखते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड, और बुझा हुआ चूना होता है सी ए ओ एच की ट्वाइस यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, और बिना बुझा हुआ चूना सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड होता है, तो इसे कैल्शियम ऑक्साइड लिख देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, गाड़ी के हेडलाइट में कौन सा अवतल, गाड़ी के हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, और गाड़ी के साइड शीशे में, साइड ग्लास में किसका यूज किया जाता है, तो उत्तल दर्पण का यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखो भी, किसी विद्युत परिपथ में प्रतिरोध को परिवर्तित करने के लिए, किसी विद्युत परिपथ के प्रतिरोध को परिवर्तित करने के लिए का उपयोग किया जाता है, किसका यूज किया जाता है, तो धारा नियंत्रक का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे आ जाएगा इसमें धारा नियंत्रक, धारा नियंत्रक आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, वे पदार्थ जो जैव प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं क्या कहलाते हैं, तो वो जैव निम्नीकरण कहलाते हैं, जैव निम्नीकरण, जैव निम्नीकरण कहलाते हैं। आगे चलते भी दो नंबर क्वेश्चन है वो हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है तीन नंबर। तीन नंबर क्वेश्चन देखो भी, हमारे शरीर में सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है, तो इनेमल होता है, इनेमल। और ये इनेमल किसका बना होता है, तो ये कैल्शियम फास्फेट का बना होता है, ठीक है, ये कैल्शियम फास्फेट का बना होता है, इट्स ओके. और इनेमल कहाँ पे होता है, दांतों के ऊपर होता है, ठीक है, अपने जो दांत है उसके ऊपर जो कठोर पदार्थ होता है वो इनेमल होता है। निस्तापन से क्या तात्पर्य है, निस्तापन किसे कहते हैं, तो निस्तापन वह प्रक्रम होता है जिसमें कार्बोनेट अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में गर्म किया जाता है। निस्तापन से क्या तात्पर्य है, तो निस्तापन वह अभिक्रिया है, वह अभिक्रिया है जिसमें निस्तापन वह अभिक्रिया है जिसमें क्या होता है अभी, कार्बोनेट अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में, एब्सेंट में, वायु की एब्सेंट में उसको क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, तो वो क्या कहलाता है, निस्तापन कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखो भी, फॉर्मिक एसिड का आईयूपीएसी नाम तथा संरचना सूत्र लिखना है आपको। किसका? तो ये फॉर्मिक एसिड का लिखना है। फॉर्मिक एसिड का आईयूपीएसी नाम क्या होता है? तो आपका राइट आंसर होगा मेथेनोइक अम्ल। क्या होगा अभी? मेथेनोइक, मेथेनोइक अम्ल। फॉर्मिक एसिड का आईयूपीएसी नाम मेथेनोइक अम्ल होता है। और इसका संरचना सूत्र अगर आप लिखना चाहोगे तो इसको इस प्रकार से लिख देना, H, यहाँ पे कार्बन, फिर यहाँ पे आप ऑक्सीजन जोड़ देना इसको, और यहाँ पे OH जोड़ देना, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका ये संरचना सूत्र हो जाएगा। ब्यूटेन का सूत्र लिखना है, ब्यूटेन का सूत्र लिखो तो सी फोर एच टेन होता है ब्यूटेन का सूत्र, ठीक है। और इसमें कार्बन तो होंगे चार और हाइड्रोजन होंगे दस, तो इसको चार कार्बन जोड़ दो पहले, इस प्रकार से चार कार्बन जोड़ दिए। अब दस हाइड्रोजन जोड़ने और कार्बन के हाथ है वो कंप्लीट होने चाहिए, तो इस प्रकार से ये दस हाइड्रोजन है वो ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पे तीन ये, तीन दो पाँच, पाँच और दो सात और सात और तीन दस, इस प्रकार से हो जाएगा। आगे चलो, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश किस प्रकार वृद्धि को प्रभावित करता है? प्रकाश है वो किस प्रकार वृद्धि को प्रभावित करता है? तो प्रकाश है वो हरित लवक, हरित लवक प्रकाश का अवशोषण करके पौधों में भोजन तैयार करता है भी, यानी जो हरित लवक है ये पौधों में पाया जाता है, जिसके कारण पौधे वो हरे रहते हैं, और हरित लवक में क्लोरोफिल पाया जाता है, जिसके कारण क्या है वो क्लोरोफिल है वो हरे रंग का होता है, ठीक है। और ये हरित लवक में क्या है, प्रकाश है वो हरित लवक का, आ, हरित लवक है वो प्रकाश का अवशोषण करता है और अवशोषण करके क्या करता है, भोजन का निर्माण करता है। और भोजन जैसे ही तैयार होता है तो जो कि क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण विधि से अपनी ये प्रक्रिया है जो भोजन बनाने की ये प्रक्रिया हरित लवक है वो कंप्लीट करता है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, संकर प्रजनन क्या होते हैं? संकर प्रजनन क्या होते हैं? तो दो विभिन्न प्रजातियों के नर या फिर मादा द्वारा लैंगिक जनन संकर प्रजनन कहलाता है। लैंगिक जनन, लैंगिक जनन क्या कहलाता है? संकर प्रजनन कहलाता है। यानी दो विभिन्न प्रजातियों के नर या मादा द्वारा लैंगिक जनन संकर प्रजनन कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखो अभी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपवर्तनांक का प्रकाश के वेग से क्या संबंध है? तो यहाँ पे अपन अगर अपन को अपवर्तनांक ज्ञात करना है, अपवर्तनांक को म्यू से डिनोट करते हैं, अपवर्तनांक ज्ञात करना है तो हमें निर्वात में प्रकाश की चाल ज्ञात करनी पड़ेगी। निर्वात निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में प्रकाश की चाल अपॉन, अपॉन क्या आ जाएगा, माध्यम में प्रकाश की चाल आ जाएगा, माध्यम में प्रकाश की चाल। ये होता है अपवर्तनांक का फॉर्मूला। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है दर्पण सूत्र लिखो, आसान सा है, एक बटा एफ बराबर क्या होता है, एक बटा you plus में एक बटा वी, ये होता है दर्पण सूत्र। अगला क्वेश्चन देखो भी, तार के फेरों की संरचना पर चुंबकीय शक्ति किस प्रकार निर्भर करती है। तार के फेरों की संख्या पर चुंबकीय शक्ति किस प्रकार निर्भर करती है, तो जैसे जैसे हम तार के फेरों की संख्या को बढ़ाते हैं, तार के फेरों की संख्या को बढ़ाते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र भी क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति है वो भी क्या होती है, बढ़ती है। तो जैसे जैसे हम तार की संख्या बढ़ाएंगे, जो तार के फेरों की संख्या वो बढ़ाएंगे तो चुंबकीय शक्ति बढ़ेगी, और जैसे जैसे हम तार के फेरों की संख्या को घटाएंगे तो चुंबकीय शक्ति भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो ये एक दूसरे के समानुपाती होता है भी। अगला क्वेश्चन देखो भी, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में दो सूक्ष्म जीवधारियों के नाम लिखने हैं, दो सूक्ष्म जीवधारियों के नाम लिखने हैं। तो यहाँ पे नंबर एक तो आ जाएगा जीवाणु आ जाएगा और एक आ जाएगा कवक, तो कवक व जीवाणु ये हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो अभी, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, चार नंबर क्वेश्चन है, तीन नंबर क्वेश्चन अपना कंप्लीट हो जाता है। I hope आपको प्रत्येक क्वेश्चन समझ में आया होगा भी, और फिर भी कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं भी, आपके डाउट को क्लियर करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, चार नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रत्येक को एक उदाहरण देकर आपको समझाना है। संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं और वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। संयोजन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया दो या दो से अधिक अभिकर्मक मिलकर के एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं, वो क्या कहलाता है, संयोजन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। और जैसे अगर मैं बात करूं भी H2 यानी हाइड्रोजन है, और इसमें अगर हम ऑक्सीजन को मिला दें, ऑक्सीजन को मिला दें तो क्या बन जाएगा, H2O बन जाएगा। क्या बनेगा, H2O बन जाएगा, यानी हाइड्रो जल बन जाएगा। ये एक संयोजन अभिक्रिया है। यहाँ पे क्या है, दो अभिकर्मक है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल रहे हैं, फिर जाकर के एक एकल उत्पाद का निर्माण कर रहे हैं जल का। वियोजन अभिक्रिया है वो जस्ट इसकी उल्टी होती है। वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, ऐसी अभिक्रिया जिसमें एकल अभिकर्मक उष्मा पाकर या फिर अपघटित होकर वियोजित होकर छोटे छोटे टुकड़ों में बंट जाता है, वो क्या कहलाता है, वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में अगर हम बात करते हैं तो F E S O four है, F E S O four है, ये फेरिक ऑक्साइड है। अगर इसको हम गर्म करते हैं, इसको गर्म करते हैं, उष्मा देते हैं, तो ये किस में टूट जाता है, तो ये F E F E two O three, F E two O three plus S O two और प्लस एस ओ थ्री में ये टूट जाता है। तो ये क्या है, एकल अभिकर्मक था, ये उष्मा पा करके क्या है, दो या दो से अधिक प्रोडक्ट बना देता है, वो होता है वियोजन अभिक्रिया। आगे चलते हुए नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन है क्या होता है, क्या होता है जब सोडियम सल्फेट का विलयन बेरियम क्लोराइड के विलयन में मिलता है। यानी क्या होता है जब सोडियम सल्फेट का विलयन बेरियम क्लोराइड के विलयन में मिलाया जाता है। इसका संतुलन, संतुलित रासायनिक समीकरण आपको लिखना है और यह अभिक्रिया किस प्रकार की है, यह अभिक्रिया है वो किस प्रकार की है ये आपको बतानी है। तो इसमें क्या होता है भी जो बेरियम क्लोराइड है, जैसे कि बेरियम क्लोराइड है, बेरियम क्लोराइड क्या है, उसमें बेरियम क्लोराइड एक क्या बन जाएगा फिर, बेरियम क्लोराइड है आ, सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट होता है N A two, N A two S O four होता है सोडियम सल्फेट, प्लस में इसमें क्या मिलाया जाता है, barium chloride B A C L two मिलाया जाता है। तो ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा एन ए सी एल, ये क्या बनेगा तो एन ए सी एल प्लस में क्या बन जाएगा B A S O four, B A S O four, और B A S O four यानी B A S O four barium जो सल्फेट है, बेरियम सल्फेट है, ये सफेद अवक्षेप बनता है, सफेद, सफेद अवक्षेप के रूप में बन जाता है। ठीक है, आगे चलो भी साबुन की मिशेल संरचना का चित्र आपको बनाना है, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं। इस प्रकार से ये आपको ये डायग्राम बनाना है मिशेल संरचना का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है सात नंबर, बेंजीन का संरचना सूत्र लिखना है और यहाँ पे आपको बताना है इसमें उपस्थित त्रिबंधों की संरचना लिखनी है। तो बेंजीन होते हैं सी सिक्स एच सिक्स होता है, कार्बन भी छह होते हैं और हाइड्रोजन भी छह होते हैं, लेकिन इसमें आपको ध्यान रखना है भी त्रिबंध इसमें नहीं होता, या तो एकल बंध होते हैं और या फिर द्विबंध होते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे एक संरचना बना रहा हूँ बेंजीन की, ये देखिएगा इस प्रकार से होती है बेंजीन की संरचना। इसमें क्या होता है, कार्बन भी छह होते हैं और हाइड्रोजन भी छह होते हैं। तो यहाँ पे इस प्रकार से होता है, ये होती है बेंजीन की संरचना। और इसमें क्या होते हैं, अगर आपने यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दिया तो एक को छोड़ करके आगे वाले पर फिर डबल बॉन्ड, एक को छोड़ो और फिर आगे वाले पे डबल बॉन्ड, तो इस प्रकार से डबल बॉन्ड और इसमें सिंगल बॉन्ड होते हैं। ठीक है, इसमें ट्रिपल बॉन्ड है, त्रिबंध है वो नहीं होते हैं, त्रिबंध इसमें नहीं होते हैं। ठीक है, इसमें तीन तो क्या होते हैं, इसमें एक दो और तीन, तीन तो इसमें क्या होते हैं अभी द्विबंध होते हैं और एक एकल बंध होता है। आगे चलो अभी नेक्स्ट, नेक्स्ट अपने पास में आता है आठ नंबर, यकृत के कार्य लिखने हैं। यकृत के कार्य क्या क्या है ये आपको लिखना है। तो यकृत क्या करता है? पीत रस का स्राव करता है। यकृत से पीत रस का स्राव होता है और पीत रस है वो पित्ताशय के अंदर है वो संचित होता है भी, ठीक है। लेकिन स्राव कौन करता है उसका? यकृत करता है। तो पीत रस का स्रावण करता है जो कि क्या करता है, आमाशय में आए भोजन को क्षारीय बनाता है और वसा के इमल्सीकरण में सहायक होता है, भोजन को सड़ने से रोकता है, आहार नाल के क्रमाकुंचन गति का उद्दीपन करता है, ठीक है। और यकृत में ग्लाइकोन यकृत में ग्लूकोजिन ग्लूकोजिनोलाइसिस की क्रिया होती है, जिसमें क्या है, आवश्यकता पड़ने पर ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनता है। जैसे कि अपन को ग्लाइकोजन यानी ग्लूकोज की आवश्यकता पड़ गई तो ये क्या करता है, यकृत यकृत में ग्लाइकोजन की आवश्यक ग्लाइकोजन से क्या बन जाता है, ग्लूकोज बन जाता है। और इसमें क्या होता है, यकृत में ग्लाइको नियोजेनेसिस की क्रिया होती है, जिसमें आवश्यकता पड़ने पर एमिनो एवं वसीय अम्लों के ग्लूकोज का निर्माण होता है। यकृत वसा एवं विटामिन का संचय भी करता है, वसा का भी और विटामिन दोनों का संचय करता है, संग्रह करता है, ठीक है। आगे चलते भी नौ नंबर क्वेश्चन देखो। नौ नंबर क्वेश्चन है, बीजाणु द्वारा जनन से जीव किस प्रकार लाभान्वित होता है? बीजाणु द्वारा जनन से जीव है वो किस प्रकार से लाभान्वित होता है? तो यहाँ पे बीजाणु जनन किसमें होता है? बीजाणु जनन होता है वो पौधों में होता है भी, ठीक है। बीजाणु जनन है वो पौधों में पौधे पौधों में पाया जाता है और बीजाणुओं के ऊपर एक मोटा रक्षी आवरण होता है जो उनकी प्रतिकूल पर्यावरण में रक्षा करता है। हल्के होने के कारण वायु द्वारा उनका प्रकीर्णन सरल होता है। अनुकूल परिस्थितियां जैसे कि उचित ताप है, नमी है, भोजन भोज्य पदार्थ आदि है, मिलने पर बीजाणु अंकुरण करके नए जीव को जन्म देते हैं। जैसे कि अपन बात करते हैं राइजोपस है, म्यूकस है आदि, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी दस नंबर क्वेश्चन है, एकलिंगी पुष्प को परिभाषित कीजिए और इसके दो उदाहरण आपको लिखने हैं। एकलिंगी पुष्प के, एकलिंगी पुष्प कौन सा होता है? एक ऐसा पुष्प जिसमें केवल एक ही जननांग हो, या तो पुंकेसर हो, या एक ही जननांग जननांग हो, या तो पुंकेसर हो और या फिर स्त्रीकेसर हो, या फिर स्त्रीकेसर हो। यानी इन दोनों में से अगर पुष्प के अंदर एक ही जननांग है तो वो कौन सा है? एक लिंगी होता है। अगर दोनों ही पाए जाते हैं, स्त्रीकेसर भी पाया जा रहा है और पुंकेसर भी पाया जा रहा है, तो वो कौन सा हो जाएगा? तो वो उभयलिंगी हो जाएगा। It's okay. और जैसे कि एग्जाम एग्जाम्पल के रूप में एक लिंगी का हो जाएगा तरबूज, तरबूज है। और अगर बात करते हैं पपीता है, पपीता है ये भी क्या है, एकलिंगी है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रकाश के, प्रकाश से अपवर्तनांक, प्रकाश से, प्रकाश वायु में, प्रकाश वायु से 1.50 अपवर्तनांक की कांच की प्लेट में प्रकाश प्रवेश करता है। कांच में प्रकाश की चाल कितनी कितनी है, कांच में प्रकाश की चाल कितनी है, निर्वात में प्रकाश की चाल है वो तीन इंटू टेन की पावर आठ मीटर पर सेकंड है। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला होता है जो कि n बराबर क्या होता है, n बराबर होता है c अपॉन में v, c upon में v। c तो होता है निर्वात में प्रकाश की चाल होती है, और यहाँ पे v और n, v यहाँ पे अगर अपन बात करते हैं प्रकाश में चाल, कोई भी माध्यम है, कोई भी मीडियम है, उसके अंदर प्रकाश की चाल ज्ञात करनी है, वो होता है v, और n होता है एक प्रकार से अपवर्तनांक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो अपने पास में c की वैल्यू दी रखी है तीन इंटू टेन की पावर आठ मीटर पर सेकंड, ठीक है, और अपने पास में n की वैल्यू दे रखी है एक पॉइंट, एन की वैल्यू दे रखी है एक पॉइंट पचास अपवर्तनांक, ठीक है, और अपने पास में v है वो अपने को ज्ञात करना है, तो अपन आसानी से ज्ञात कर सकते हैं तीन इंटू टेन की पावर आठ और अपॉन में लगा दूं मैं एक पॉइंट पाँच, तो पॉइंट हटाऊंगा तो ऊपर लग जाएगा दस, जीरो लग जाएगा, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच दो दस, तो अपने पास में निकल के आ गया दो इंटू टेन की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड है वो उसकी प्रकाश की चाल हो जाएगी कांच के अंदर, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखो भी बारह नंबर क्वेश्चन आता है आपके सामने भी, किसी उत्तल लेंस का आधा भाग काले कागज से ढक दिया जाए, क्या यह लेंस किसी बिंब पर पूरा प्रतिबिंब बना पाएगा? अपने उत्तर को चित्र द्वारा दर्शाइए और अपने प्रेक्षणों की व्याख्या करनी है यहाँ पे। तो इस प्रकार से आपको एक डायग्राम बनाना है, जैसा कि आप यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन में देख पा रहे हैं। ये रहा आपका डायग्राम और इस डायग्राम इस प्रकार से बनाना आपको, ठीक है। और इसमें लिखा गया है भी आधा लेंस काला कर देने पर भी उस बिंदु पर किरण, उस बिंदु पर किरणें आएगी और मोमबत्ती का पूरा प्रतिबिंब आपको प्राप्त होगा, किंतु किरणों की जो संख्या है वो कम होने पर, कम होने के कारण प्रतिबिंब की तीव्रता है वो क्या हो जाएगी, घट जाएगी। अगला क्वेश्चन देखो भी तेरह नंबर क्वेश्चन है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, जूल का उष्मीय या फिर तापन नियम क्या है? जूल का उष्मीय या फिर तापन नियम क्या कहता है? तो यहाँ पे जूल के उष्मीय नियमानुसार अगर हम बात करते हैं तो उष्मा उत्पन्न, उत्पन्न जो उष्मा है उसकी मात्रा विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होती है। उत्पन्न जो उष्मा है, उत्पन्न जो उष्मा की मात्रा है वो विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होता है। मैं बात कर सकता हूँ हीट बराबर, हीट समानुपाती है, हीट समानुपाती है आई स्क्वायर के, आई स्क्वायर के, ठीक है। दूसरा जो अगर बात करते हैं दूसरा नियम, दूसरा जो नियम है इसका, ये पहला नियम हो गया भी हीट जो उत्पन्न, उसमें उष्मा है वो किसके समानुपाती होती है, तो आई स्क्वायर के विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होती है। दूसरा नियम इसमें ये बोलता है भी जो हीट है, जो हीट है ये समानुपाती होती है प्रतिरोध के, हीट है वो प्रतिरोध के समानुपाती होती है। और तीसरा नियम इसका ये बोलता है भी हीट है ये समानुपाती होती है टाइम के, हीट है वो समानुपाती होती है टाइम के। इन तीनों को मिलाकर के अपने पास में ये निकल के आता है भी हीट है वो समानुपाती किसके, आई स्क्वायर के और आर के और टी के, इन तीनों के क्या होती है ये समानुपाती होती है। यहाँ तक क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। चौदह नंबर क्वेश्चन देखो भाई, चौदह नंबर क्वेश्चन है वे कौन से कारक है जिन पर विद्युत धारा निर्भर करती है। तो पहले तो यहाँ पे आपका पहला यहाँ पे हो जाएगा, वो हो जाएगा कुंडली में लपेटों की संख्या पर है वो निर्भर करती है। कुंडली में लपेटों की संख्या पर निर्भर करती है। कहने का मतलब है जितने ज़्यादा लपेटे होंगे, जितने ज़्यादा लपेटों की संख्या होगी और विद्युत धारा भी उतनी ही अधिक होगी, और जितना कम होगी वो विद्युत धारा उतनी ही कम हो जाएगी। ठीक है, दूसरी इसमें दूसरा है वो इसमें आ जाएगा चुंबक की शक्ति पर, चुंबक की चुंबक की शक्ति के ऊपर है वो विद्युत धारा है वो निर्भर करती है। यानी बंद कुंडली की ओर शक्तिशाली, बंद कुंडली की ओर शक्तिशाली चुंबक बढ़ाने या फिर पीछे हटाने से विद्युत धारा पर अनुकूल या फिर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। चुंबक की शक्ति अधिक होनी चाहिए। तीसरी जो इसकी प्रॉपर्टी है वो ये है भी चुंबक को कुंडली की ओर, चुंबक को चुंबक को कुंडली की ओर बढ़ाने पर, चुंबक को कुंडली की ओर बढ़ाने पर यदि चुंबक की कुंडली की ओर तेजी से बढ़ाया जाए तो बंद कुंडली में तो बंद कुंडली में विद्युत का प्रेरण है वो क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। और धीरे धीरे बढ़ाएंगे तो उसका जो प्रेरण है वो क्या है, धीरे धीरे होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, जीवाणु एवं कवक अपघटक क्यों कहलाते हैं? जीवाणु और कवक है वो अपघटक क्यों कहलाते हैं? पर्यावरण के लिए अपघटकों का महत्व आपको यहाँ पे लिखना है। तो जीवाणु एवं कवक अपघटक इसलिए कहलाते हैं क्योंकि ये मृत पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं के शरीरों में उपस्थित जटिल कार्बनिक यौगिकों को सरल पदार्थों में अपघटित कर देते हैं। पर्यावरण के लिए अपघटकों का महत्व इस प्रकार है कि अपघटक पदार्थ के चक्रण की संख्या में योगदान करते हैं। अपघटक पदार्थों के चक्रण की संख्या में अपघटक है वो पदार्थों के चक्रण की क्रिया में क्या है, योगदान करते हैं, और ये पर्यावरण की स्वच्छता के लिए योगदान करते हैं। तो इस प्रकार से आज हमने पंद्रह क्वेश्चन है वो कंप्लीट किए हैं। I hope आपको प्रत्येक क्वेश्चन समझ में आया होगा भी, ठीक है। अगर फिर भी कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपकी डाउट को क्लियर किया जाएगा। क्लास पसंद आई है तो दिल से लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना अपने सभी दोस्तों के साथ में, ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिले। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को जरूर दबा लेना, ताकि अपन जैसे ही नेक्स्ट वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलेंगे अपन नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।